नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं सुबह सात बजे, मैं हूं प्रीति। शुरुआत हेडलाइंस के साथ। मणिपुर में पहले दौर का मतदान, अड़तीस सीटों पर सात महिलाओं समेत एक सौ अड़सठ उम्मीदवार। चुनाव आयोग ने कहा, सभी राजनीतिक दलों और संगठनों ने दिया निष्पक्ष मतदान का आश्वासन। उत्तर प्रदेश में छठे दौर के लिए वोटिंग शुरू। आजमगढ़ और गोरखपुर समेत सात जिलों की उनचास सीटों के लिए 635 उम्मीदवार। शांतिपूर्ण मतदान के लिए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम। राष्ट्रपति का संसद में महिला आरक्षण पर जोर, कहा राजनीतिक दलों की मर्जी नहीं, संवैधानिक व्यवस्था जरूरी, निर्णय प्रक्रिया में भागीदारी बढ़ाने की वकालत। कर्ज के चलते किसान आत्महत्या पर सुप्रीम कोर्ट सख्त, कहा परिजनों को मुआवजा देना नहीं है समाधान, सरकार से मांगी नीतियों की जानकारी। और भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच आज से बेंगलुरु में दूसरा टेस्ट, चार टेस्ट मैच की सीरीज में मेहमान टीम एक शून्य से आगे, आर अश्विन और रवींद्र जडेजा की जोड़ी पर निगाहें। और सबसे पहले चुनाव से जुड़ी खबरों के साथ शुरुआत करेंगे। मणिपुर में पहले दौर और उत्तर प्रदेश के छठे दौर के लिए आज मतदान हो रहा है। दोनों ही जगहों पर अब से कुछ देर पहले यानी ठीक सात बजे वोटिंग शुरू हो गई है। मतदान केंद्रों पर लोगों की भीड़ नजर आ रही है। और पहले बात करेंगे हम मणिपुर की। मणिपुर में पहले दौर में 38 विधानसभा सीटों पर वोट डाले जा रहे हैं। ये सीटें पश्चिमी और पूर्वी इम्फाल, विष्णुपुर, चूड़चांदपुर इलाके में हैं। पहले दौर में यहां कुल एक सौ अड़सठ उम्मीदवार मैदान में हैं। इनमें सात महिलाएं भी शामिल हैं। सबसे ज्यादा 11 प्रत्याशी सैकुल सीट पर हैं। बड़ी पार्टियों की बात करें तो इस दौर में बीजेपी ने 38, कांग्रेस ने सैंतीस, सीपीआई ने चार, सीपीएम ने दो सीटों पर उम्मीदवार उतारे हैं। इस दौर में 19 लाख से ज्यादा मतदाताओं को हिस्सा लेना है। इनमें 9 लाख से ज्यादा महिलाएं हैं। चुनाव आयोग ने 38 सीटों के लिए दो हजार सात सौ चौरानवे पोलिंग स्टेशन बनाए हैं। यूनाइटेड नगा काउंसिल की ओर से आर्थिक नाकेबंदी और उग्रवादी संगठनों के मद्देनजर राज्य में सुरक्षा के चाक चौबंद इंतजाम किए गए हैं। बड़ी तादाद में अर्धसैनिक बलों की भी तैनाती की गई है।
सीधा इम्फाल लिए चलेंगे हम आपको इस समय, जहां मौजूद हैं हमारे संवाददाता अखिलेश सुमन। अखिलेश, सात बजे मणिपुर में चुनाव का उत्सव शुरू हो गया, एक तरह से कहा जाए। किस तरह के इंतजाम, किस तरह की सुरक्षा और किस तरह का उत्साह, हमें बताइए तस्वीरों के जरिए।
आ, देखिए प्रीति, हम अभी जिस बूथ पे खड़े हैं यह विधानसभा के ठीक सामने का बूथ है। आप देखिए मेरे पीछे ये लाइन लगी है। ठीक सात बजे यहाँ का दरवाज़ा खुला और आप देख सकते हैं कि अभी भी ज़्यादा महिलाएं ही, सबसे अधिक महिलाएं इस बूथ पे आई हैं। आ, इस, इस बूथ पे तीन चुनाव केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें कि एक जो सामने आपको दिख रहा है वो है, और एक मैं कैमरामैन से कहूँगा कि एक और बूथ है। यहाँ भी आप देखिए अधिकतर महिलाएँ ही खड़ी हैं। सुबह सुबह सबसे पहले महिलाएँ आती हैं चुनाव में मतदान करने और उसके बाद फिर धीरे धीरे और लोग पहुंच रहे हैं। तो आपको बड़ा ही अच्छा लगेगा कि सुबह जब हम यहाँ पहुँचे साढ़े छः बजे, तो सुबह से ही महिलाएं यहाँ लाइन में गेट के सामने खड़ी थी और जैसे ही गेट खुला सारे लोग दौड़ते हुए अंदर आए।
हम्म, हम्म।
तो एक तरीके से कहें कि मणिपुर में यह एक अच्छी शुरुआत है। सुबह सात बजे का एक गुड मॉर्निंग अच्छा हुआ है मणिपुर में लोकतंत्र के लिए। और यहाँ जैसे कि आंकड़े हैं हमारे पास, यहाँ तकरीबन एक हज़ार छः सौ तैंतालीस वोट हैं, जिसमें बूथ हैं, जिसमें कि तीन सौ चौवन को वल्नरेबल माना गया है, मतलब संवेदनशील है।
हम्म।
हर घंटे उनकी मॉनिटरिंग होती रहेगी कि वहाँ क्या सब कुछ ठीक ठाक है, कोई उपद्रव तो नहीं हो रहा है, अशांति तो नहीं हो रही है। लेकिन दो सौ पैंसठ ऐसे हैं जो बहुत ही क्रिटिकल हैं, वहाँ अस्थायी तौर पे ऑब्जर्वर और ज़्यादा सिक्योरिटी बैंड को लगाया गया है। तो इस तरीके से कहें कि हर जगह अर्धसैनिक बल, हर बूथ पे अर्धसैनिक बल हैं और उसके बाद मणिपुर पुलिस के लोग हैं। और जिस तरह की वल्नरेबिलिटी है, जिस तरह की संवेदनशीलता है और जिस तरह का उनका सुरक्षा संबंधित ज़रूरतें हैं, उन सारी ज़रूरतों को मणिपुर में पूरा किया गया है। चुनाव आयोग ने भी किया है और उसके बाद केंद्र सरकार ने इसके लिए पर्याप्त तकरीबन दो सौ चौंसठ अर्धसैनिक बलों की कंपनियां यहाँ आई हुई हैं। प्रीति,
बिल्कुल। और अब बात करेंगे इस चुनाव में क्या मुद्दे हैं। मणिपुर का जब भी जिक्र आया है पिछले कुछ महीनों में, सबसे पहले बात आर्थिक नाकेबंदी की हुई है। क्या ये लोगों के जहन में मुद्दा है या भ्रष्टाचार, विकास की अनदेखी, कानून व्यवस्था की स्थिति, ये सब भी जमीनी मुद्दे हैं जो आ, लोगों के जहन में है इस बार?
एकदम प्रीति, मैं अभी आपको सुबह सुबह जिन्होंने वोट दिया है, पहला वोट देकर ये आए हैं, ये प्रेमजीत है।
बिल्कुल बिल्कुल।
मैं जस्ट थोड़ी देर के लिए आपको बुला रहा हूँ।
जरूर।
प्रेमजीत, आप, आप प्रेमजीत, आपने मतदान किया? आपने मतदान किया?
हाँ सर।
हाँ, तो कौन सा बूथ है ये?
ये नाइन कॉन्स्टिट्यूशन का ये वो कांग्रेस का ही सर।
अच्छा, ओके। एनीवे, आपके जब वोट दे रहे थे तो किस तरह के मुद्दे हैं इस इलाके में? क्या नाकेबंदी का मुद्दा है या और सा विकास का मुद्दा है? क्या मुद्दे इस इलाके में चल रहे हैं?
They are All are uh, good, sir. Uh, we I just
What are the issues here in the mind of the people?
in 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 issue in Manipur is uh, economic blockade. So we are all suffering in uh, uh, in my society. So I will I will like to uh, negotiation.
Uh, okay, so you are also an employed youth, so don't you think that employment is also becoming an issue and development is also becoming an issue in election?
Yeah, yeah, yeah. Obviously, sir. I will like to uh, de- development in our my, uh, my uh, state.
So Preeti, आपने सुना कि जो सबसे पहले इनके दिमाग में यह बात आती है कि इकोनॉमिक ब्लॉकेड की स्थिति है, इकोनॉमिक ब्लॉकेड इस प्रांत में है, तो वह इनके दिमाग में है कि उनके निगोशिएशन के द्वारा उसको ख़त्म किया जाना चाहिए और उसके बाद ये एम्प्लॉयमेंट का मुद्दा है, डेवलपमेंट का मुद्दा है।
बिल्कुल।
तो अमूमन ऐसा होता है कि राजनीति में भावनात्मक मुद्दे ज़्यादा आगे आ जाते हैं और जो आर्थिक मुद्दे हैं वो पीछे पड़ जाते हैं। तो इस कंस्टिट्यूएंसी में लगता है इन लोगों के दिमाग में यही है, क्योंकि ये इम्फाल है और इम्फाल में सामान की किल्लत काफ़ी है, तो इसलिए भी लोगों को हर रोज़ की ज़िंदगी में जो दिक्कतें आ रही हैं उसके कारण इकोनॉमिक ब्लॉकेड यहाँ का एक महत्वपूर्ण मुद्दा बना हुआ है।
हम्म हम्म
प्रीति।
बिल्कुल। फिलहाल आपके पास लगातार अपडेट के लिए हम आते रहेंगे। अखिलेश, आप हमारे साथ बने रहिएगा, लगातार बुलेटिन में आपके पास आएंगे। तो सुबह सात बजे से मणिपुर की अड़तीस विधानसभा सीटों पर पहले दौर का आज मतदान हो रहा है, वो शुरुआत हो गई है। आ, आ, अभी हालांकि कुछ एक लोग जिस बूथ पर अखिलेश सुमन है वहां दिख रहे हैं, लेकिन पूरी उम्मीद है कि मतदान का अच्छा प्रतिशत हमें मणिपुर से भी देखने को मिलेगा। तो एक तरफ मणिपुर में मतदान हो रहा है, वहीं उत्तर प्रदेश में छठे दौर के लिए मतदान शुरू हो गया है। इस दौर के लिए सात जिलों की उनचास सीटों पर शाम पांच बजे तक वोट डाले जाएंगे। यहां भी सुबह से मतदान केंद्रों पर लोगों की भीड़ नजर आ रही है। महिलाओं और युवाओं में मतदान को लेकर खासा उत्साह देखा जा रहा है, तो बुजुर्ग भी पीछे नहीं हैं। मतदान केंद्रों पर बुजुर्गों और दिव्यांगों के लिए खास व्यवस्था की गई है। शांतिपूर्ण और निष्पक्ष चुनाव के लिए निर्वाचन आयोग ने पूरी तैयारी की हुई है। संवेदनशील इलाकों में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। करीब पौने दो करोड़ मतदाताओं को 635 उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला करना है। इस दौर में चौरानवे लाख अठहत्तर हजार नौ सौ तेईस पुरुष, अठहत्तर लाख छह हजार चार सौ चौदह महिला, नौ सौ अट्ठासी किन्नर समेत कुल एक करोड़ बहत्तर लाख छियासी हजार तीन सौ सत्ताईस मतदाताओं को 635 उम्मीदवारों की किस्मत तय करनी है। उत्तर प्रदेश में छठे दौर में बीएसपी ने सभी उनचास सीटों पर उम्मीदवार उतारे हैं, जबकि बीजेपी ने 45, समाजवादी पार्टी ने 40, आरएलडी ने 36, कांग्रेस ने 10 सीटों पर उम्मीदवारों को टिकट दिया है। साथ ही एक सौ चौहत्तर निर्दलीय भी मैदान में हैं। इस दौर में जिन अहम उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला होना है उनमें स्वामी प्रसाद मौर्य, बीजेपी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सूर्य प्रताप शाही, अंबिका चौधरी और नारद राय समेत कई आला नेता शामिल हैं। और इस समय हम अपडेट लेने के लिए हम चलेंगे आजमगढ़ और गोरखपुर, जहां आजमगढ़ में मौजूद हैं हमारे संवाददाता श्याम सुंदर, गोरखपुर से हमारे साथ कृति मिश्रा फोन लाइन पर मौजूद हैं। श्याम, अब छठे दौर का मतदान है, दिखाइए कैसा उत्साह है।
देखिए, जहां तक मतदान का सवाल है, मतदान केंद्रों पर सारे मतदान कर्मी मुस्तैद हैं, सुरक्षा के पूरे इंतजाम हैं और ज़्यादातर मतदान केंद्रों पर वोटिंग शुरू हो चुकी है। और आजमगढ़ के जिस मतदान केंद्र पर हम मौजूद हैं, इसको आदर्श मतदान केंद्र बनाया गया है। ये यहाँ के डीएवी स्कूल में बनाया गया है। आप मेरे पीछे देख सकती हैं कि बाकायदा कारपेट बिछाए गए हैं, मतदा, मतदाताओं के स्वागत के लिए गुब्बारे लगाए गए हैं, बाकायदा चिकित्सा सुविधा केंद्र बनाया गया है और पीने के पानी की व्यवस्था भी की गई है।
हम्म
आप देख सकती हैं, अगर दाईं तरफ लाइन लगनी शुरू हो गई है मतदाताओं की, दो कम दो बूथों पर कम से कम लाइन लग चुकी है। और यहाँ पर यह भी इंतजाम किया गया है कि जो पहला पुरुष और महिला मतदाता होंगे उनको एक तरह से उपहार भी दिया जाएगा उनके उनके उत्साह के लिए और अपनी जिम्मेदारी के प्रति सजग रहने के लिए।
बिल्कुल श्याम, हम आपके पास आएंगे, कृति से अपडेट लेते हैं। गोरखपुर में फिलहाल वोटिंग कैसी चल रही है? कृति, आप फोन लाइन पर मौजूद हैं, जाहिर तौर पर तस्वीरें अभी हमने आप नहीं दिखा पाएंगे, लेकिन हमें ज़रा आवाज़ के ज़रिए समझाइए कैसा उत्साह छठे दौर को लेकर गोरखपुर की जनता किस तरह से घर से निकल रही है वोटिंग के लिए सुबह सुबह।
जी हाँ प्रीति, देखिए उत्साह देखने लायक गोरखपुर में लोगों में जो मतदाता हैं उनमें और खासकर प्रीति जो महिलाएं हैं वो बड़ी संख्या में सुबह से निकल रही हैं। यहाँ पर कतार लगनी शुरू हो गई है, सब अपने मत का प्रयोग करने के लिए आ गए हैं। खासकर सुरक्षा का इंतजाम जिस तरह से इलेक्शन कमीशन ने किया है वो चाक चौबंद है ताकि भय रहित वातावरण में चुनाव हो सके। तो पूरे गोरखपुर में मैं कह सकती हूँ फिलहाल जिस मतदान केंद्र में मैं मौजूद हूँ यहाँ पर अभी से लोगों ने लाइन बनानी शुरू कर दी है और बहुत ही ज्यादा इंथुजियाज्म देखने को मिल रहा है वोटरों में और खासकर कई युवा वोटर भी आ गए हैं, कई बार कई फर्स्ट टाइम वोटर्स भी आ चुके हैं अपने मत का प्रयोग करने के लिए। तो कहा जा सकता है कि लोगों में बहुत उत्साह है लोकतंत्र के इस पर्व में अपनी सहभागिता दर्ज कराने के लिए। जी प्रीति।
बिल्कुल कृति, शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए गोरखपुर से आपका। एक बार श्याम के पास फिर चलते हैं। श्याम, अब वोटिंग के दिन तक क्या चुनावी फिजा बनती दिखाई दी है मुद्दों को लेकर आखिरी समय तक?
देखिए, आखिरी समय तक सभी राजनीतिक दलों ने पूरे पूरा पूरी ताकत झोंक दी है। चाहे भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो अमित शाह और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बिल्कुल फ्रंट से लीड किया है छठे चरण के चुनाव प्रचार को। समाजवादी पार्टी की बात करें तो अखिलेश यादव और राहुल गांधी ने एकदम सामने से चुनाव प्रचार को, और ख़ासतौर पर अखिलेश यादव ने लगभग हर ज़िले में छः से सात रैलियाँ यहाँ पर की।
हम्म।
बहुजन समाज पार्टी की बात करें तो मायावती जो उनकी सबसे प्रमुख प्रचारक हैं, वो उन्होंने प्रचार किया और अलग-अलग तरह के मुद्दे अलग-अलग राजनीतिक दलों की तरफ से उठाए गए। मसलन अखिलेश यादव लगातार ये कहते रहे कि उन्होंने विकास का काम शुरू कर दिया है और ये यात्रा रुकनी नहीं चाहिए।
हाँ।
वो एम्बुलेंस सेवा की बात करते हैं, वो सुधरी हुई पुलिस सेवा की बात करते हैं, वो सुधरी हुई बिजली सेवा की बात करते हैं, सड़क की बात करते हैं कि उन्होंने सड़कें बनाई हैं, हाईवेज बनाए हैं और वो कई तरह के और वायदे भी कर रहे हैं। लेकिन जब आप लोगों के बीच में जाते हैं, लोगों से बात करते हैं, तो आपको समझ में आता है कि रोजगार मसलन बहुत बड़ा मुद्दा है, गन्ना किसानों के भुगतान का मसला बड़ा मुद्दा है, उसके अलावा जो गन्ना किसानों के लिए चीनी मिल जो बंद हुई है वो एक बड़ा मसला है।
हम्म।
तो कई तरह के जो रियल इश्यूज हैं वो आपको समझ में आते हैं और वो बड़े मुद्दे मतदाताओं के लिए उभर कर सामने आते हैं।
बिल्कुल।
उसके साथ साथ जातीय आधार पर और धार्मिक आधार पर गोलबंदी की कोशिशें भी आपको नजर आती हैं, लेकिन मतदाता जो है वो खामोशी के साथ आ, आ, उनको पिछले 48 घंटे मिले हैं जब प्रचार बंद हो गया।
जी। हम्म।
निश्चित तौर पर इन सारे मुद्दों पर उन्होंने विचार किया होगा जब वो आज वोट डालने के लिए आएंगे।
जरूर। श्याम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। लगातार आपसे भी वोटिंग को लेकर हम अपडेट लेते रहेंगे। फिलहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज छठे दौर का मतदान उत्तर प्रदेश में सात जिलों की उनचास सीटों पर आज वोटिंग हो रही है। वहीं सातवें और आखिरी दौर के लिए उत्तर प्रदेश में चुनाव प्रचार तेज हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, मुख्यमंत्री अखिलेश यादव और बीएसपी अध्यक्ष मायावती ने कल रैलियां करके अपनी अपनी पार्टी के लिए वोट मांगे।
समाजवादी पार्टी और कांग्रेस गठबंधन के लिए मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने गाजीपुर में रैली की। उन्होंने प्रधानमंत्री को चुनौती दी कि वो अपने तीन साल और समाजवादी पार्टी सरकार के पांच साल के काम पर खुली चर्चा करें। उन्होंने दावा किया कि अगर समाजवादी पार्टी कांग्रेस गठबंधन की सरकार बनी तो राज्य में विकास की रफ्तार तेज होगी।
समाजवादी लोगों ने कांग्रेस पार्टी के साथ गठबंधन कर करके ये भरोसा दिलाने का काम किया है कि अगर कोई सरकार बनाएगा आने वाले समय में तो समाजवादी और कांग्रेस मिलकर के यही गठबंधन सरकार बनाने का काम करेगा।
बीएसपी प्रमुख मायावती ने मिर्जापुर की रैली में बीजेपी और समाजवादी पार्टी की नाकामियों को जनता के सामने रखा। उन्होंने केंद्र सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया। उन्होंने समाजवादी पार्टी की सरकार के बीते पांच साल में उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था पर सवाल उठाया।
सपा व कांग्रेस गठबंधन के ऐसे दागी चेहरे को अपना वोट देंगे या फिर इसके स्थान पर इन्हीं सभी तत्वों का सफाया करके या हर स्तर पर कानून द्वारा कानून का राज कायम करने वाली अपनी एकमात्र बीएसपी की बेदागी चेहरे को अपना वोट देंगे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मिर्जापुर में रैली की। उन्होंने कहा कि ये चुनाव इस बात का है कि राज्य का विकास और नौजवानों का भविष्य कौन बेहतर बनाएगा। प्रधानमंत्री ने बीएसपी और समाजवादी पार्टी को राज्य के पिछड़ेपन के लिए जिम्मेदार बताया।
हर कोई कह रहा है उत्तर प्रदेश का यह चुनाव एक उत्सव है, उत्सव। और ये उत्सव है सपा बसपा कांग्रेस की मुक्ति का अवसर है, छुट्टी का अवसर है भाइयों।
इसके अलावा बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने गाजीपुर और वाराणसी में कई रैलियां की। वहीं कांग्रेस की ओर से प्रदेश अध्यक्ष राज बब्बर और प्रमोद तिवारी ने भी चुनावी सभा की। उत्तर प्रदेश में सातवें और आखिरी दौर में 40 सीटों पर 8 मार्च को मतदान होना है। श्याम सुंदर, Rajya Sabha TV.
राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने संसद में महिलाओं को आरक्षण देने पर जोर दिया है। उन्होंने कहा कि निर्णय प्रक्रिया में महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए उन्हें अवसर मुहैया कराना जरूरी है। राष्ट्रपति ने विमेंस इंडियन एसोसिएशन के शताब्दी समारोह का कल उद्घाटन करते हुए ये बात कही। राष्ट्रपति ने कहा कि महिलाओं, जनप्रतिनिधियों की तादाद बढ़ाने का काम राजनीतिक दलों के भरोसे नहीं छोड़ा जा सकता। इसके लिए आरक्षण जैसी संवैधानिक व्यवस्था जरूरी है और इससे महिलाओं के लिए सीटें आरक्षित होंगी। राष्ट्रपति ने इस तथ्य पर निराशा जताई कि लोकसभा में महज ग्यारह दशमलव तीन फीसदी महिला सांसद हैं, जबकि वैश्विक औसत बाईस दशमलव आठ फीसदी का है। राष्ट्रपति ने कहा कि जीडीपी में हर तरह की चीजें शामिल होती हैं, लेकिन महिलाओं का योगदान शामिल नहीं होता। वस्तु और सेवा कर यानी जीएसटी की आज अहम बैठक होनी है, जिसमें पूरक विधेयकों को अंतिम रूप दिया जाना है। इन विधेयकों को अगले हफ्ते से शुरू हो रहे संसद सत्र में पेश किया जाएगा। बैठक में केंद्रीय जीएसटी, राज्य जीएसटी और एकीकृत जीएसटी विधेयकों को विचार के बाद अंतिम रूप दिया जा सकता है। जीएसटी परिषद की पिछले महीने हुई बैठक में राज्यों को क्षतिपूर्ति संबंधी कानून को मंजूरी दी जा चुकी है। सरकार एक जुलाई से जीएसटी लागू कराना चाहती है।
कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि सरकार नोटबंदी का असर कम दिखाने के लिए जीडीपी मापने के पैमाने को बदल दिया है। दिल्ली में कल एक सेमिनार में कांग्रेस नेताओं ने कहा कि नोटबंदी और जीडीपी से जुड़े आंकड़ों के चलते आरबीआई और सीएसओ जैसी संस्थाओं में भरोसा कम हुआ है।
कांग्रेस ने नोटबंदी और अर्थव्यवस्था पर उसके असर पर सेमिनार का आयोजन किया। पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने कहा कि नोटबंदी का फैसला आरबीआई की बजाय सरकार की ओर से लिया गया। बिना तैयारी के लिए गए इस फैसले में इससे तय प्रक्रियाओं का पालन नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि नोटबंदी का हर क्षेत्र पर बुरा असर पड़ा है। 25 करोड़ दैनिक मजदूरों में से ज्यादातर को बेरोजगार होकर गाँव लौटना पड़ा।
GVA, net of agriculture and net of government and net of utilities, it's a clear declining trend. It's at this stage that you did demonetization, and let's wait for the fourth quarter number. I have no doubt in my mind the fourth quarter will only confirm the fact that the economy has declined and the economy was hit very, very badly by demonetization.
P Chidambaram ने कहा कि सरकार ने जीडीपी मापने के पैमाने को बदल दिया है। इसके जरिए नोटबंदी के असर को कम दिखाने की कोशिश हो रही है। उन्होंने दावा किया कि नोटबंदी से सरकारी खर्च, कृषि पैदावार और सरकारी बिल भुगतान को छोड़कर सब गिरा। अगले साल तक इसका बुरा असर अर्थव्यवस्था में जारी रहेगा। कांग्रेस नेता कपिल सिब्बल ने नोटबंदी को देश का सबसे बड़ा घोटाला बताया। उन्होंने जेपीसी बनाकर इसकी जांच कराने की मांग की और उत्तर प्रदेश चुनाव में बीजेपी पर बेतहाशा खर्च करने का आरोप लगाया।
मैं समझता हूं कि एक जेपीसी होनी चाहिए और पूरी जांच होनी चाहिए कि ये पैसा बैंक में कैसे गया और कैसे ने कैसे लोगों ने नोटबंदी की और इसमें कौन शामिल है, कौ, कौन सा राजनीतिक दल शामिल है।
योजना आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष मोंटेक सिंह अहलूवालिया ने कहा कि काले धन पर लगाम लगाने के लिए सरकार के पास कर सुधार, नए कानून जैसे कई विकल्प हैं। विमुद्रीकरण इसका समाधान नहीं हो सकता।
If you really want to control the generation of new black money, you have to make some policy changes that would somehow make the system more transparent, that would increase the incentive for compliance, that would improve the quality of tax administration, that would modernize the system of tax administration, and so on.
Congress का आरोप है कि सरकार जिस तरह से नोटबंदी और जीडीपी के आंकड़े पेश कर रही है, उससे सीएसओ और आरबीआई जैसे सरकारी संस्थानों को लेकर लोगों का अविश्वास बढ़ा है। पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
दिल्ली में कांग्रेस ने कल केंद्र और दिल्ली सरकार के खिलाफ मोर्चा खोला। युवक कांग्रेस ने जहां मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के घर का घेराव करने की कोशिश की, वहीं कांग्रेस महिला मोर्चा ने बीजेपी मुख्यालय के सामने प्रदर्शन किया।
ये तस्वीरें हैं कांग्रेस महिला मोर्चा, युवक कांग्रेस और दिल्ली कांग्रेस के विरोध प्रदर्शन की।
युवक कांग्रेस ने शुक्रवार को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के आवास के बाहर प्रदर्शन किया। उनका आरोप है कि आम आदमी पार्टी की सरकार ने दिल्ली में कोई काम नहीं किया। उधर दिल्ली प्रदेश कांग्रेस की अगुवाई में व्यापारियों ने सिविक सेंटर के सामने कन्वर्जन चार्ज और पार्किंग शुल्क के विरोध में प्रदर्शन किया। दिल्ली कांग्रेस के अध्यक्ष अजय माकन ने आरोप लगाया कि एमसीडी और दिल्ली सरकार विज्ञापनों में पैसा बहा रही है और व्यापारियों पर बोझ डाल रही है।
आज ये सब व्यापारी हम लोगों के साथ में है, व्यापारियों की कोई सुध लेने वाला नहीं है। वैट की दिक्कतें व्यापारियों को हो रही है, फिर कन्वर्जन चार्जेस व्यापारियों से गलत अनाप शनाप लिए जा रहे हैं, लेकिन इस सरकार के पास में इन सब लोगों को पैसे देने को नहीं है।
गैस सिलेंडर के दाम में बढ़ोतरी को लेकर कांग्रेस महिला मोर्चा ने दिल्ली बीजेपी मुख्यालय के बाहर विरोध प्रदर्शन किया। कांग्रेस का आरोप है कि एनडीए सरकार महँगाई को रोकने में नाकाम रही है।
मोदी सरकार के चलते आज हाल ये है कि दाल दो सौ रुपए किलो खाई जनता ने। आज गैस सिलेंडर के भाव 777 से ज्यादा हो गए हैं। तो मोदी जी कहाँ हैं? आप क्यों नहीं महँगाई को मुद्दा पे कुछ कहते हैं? और अब जनता इतनी त्रस्त हो गई महँगाई की मार से।
सरकार ने बीते बुधवार को बिना सब्सिडी वाले रसोई गैस सिलेंडर की कीमत छियासी रुपए बढ़ा दी थी। सितंबर 2016 में बिना सब्सिडी वाला एलपीजी सिलेंडर करीब चार सौ छियासठ रुपए में मिलता था, लेकिन अब तक छह किस्तों में दो सौ इकहत्तर रुपए की बढ़ोतरी हो चुकी है। अनु दीवान और प्रणव गोस्वामी के साथ Navvikram Singh, Rajya Sabha TV.
Student federation of India यानी एसएफआई ने कल शिक्षा के व्यवसायीकरण के खिलाफ जंतर मंतर पर मार्च निकाला। मार्च में पश्चिम बंगाल, राजस्थान, यूपी, बिहार और केरल समेत कई राज्यों से आए छात्रों ने मांग की है कि केंद्र सरकार को कुल बजट में से 10 फ़ीसदी शिक्षा के लिए खर्च करना चाहिए। इसके अलावा रामजस कॉलेज की घटना को लेकर भी केंद्र सरकार की आलोचना की। इस विरोध प्रदर्शन में अखिल भारतीय किसान सभा ने भी अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। साथ ही सीपीएम महासचिव सीताराम येचुरी भी प्रदर्शन में पहुँचे। कर्ज और फ़सल चौपट होने से किसान आत्महत्या पर सुप्रीम कोर्ट ने गहरी चिंता ज़ाहिर की है। कोर्ट ने कहा कि लगता है कि सरकार असल समस्या से निपटने के लिए गलत दिशा में काम कर रही है। शीर्ष अदालत ने कल कहा कि खुदकुशी करने वाले किसानों के परिजनों को मुआवजा देने से समस्या हल नहीं होगी। कोर्ट ने सरकार से किसानों के लिए नीतियों की जानकारी भी मांगी है। कोर्ट ने कहा कि यह मामला बेहद महत्वपूर्ण है। किसान कर्ज चुकाने में असमर्थ होने पर आत्महत्या करने के लिए मजबूर होते हैं। सरकार को इसे ध्यान में रखते हुए किसानों के लिए नीतियाँ बनानी चाहिए। कोर्ट ने कहा कि दशकों से किसान आत्महत्या कर रहे हैं, लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि अभी तक मुख्य समस्या का समाधान नहीं निकला है। किसान आत्महत्या पर एक एनजीओ की ओर से दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने ये बातें कही।
मेडिकल से जुड़ी नीट परीक्षा उर्दू में भी लेने पर सुप्रीम कोर्ट ने जवाब मांगा है। केंद्र सरकार, भारतीय चिकित्सा परिषद, डेंटल काउंसिल ऑफ इंडिया और सीबीएसई को जवाब देना है। मामले की अगली सुनवाई 10 मार्च को होगी। स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन ने याचिका दायर की है। संगठन का कहना है कि महाराष्ट्र और तेलंगाना सरकार ने उर्दू को भी माध्यम बनाने की मांग की है। फिलहाल नीट परीक्षा हिंदी और अंग्रेजी के साथ गुजराती, मराठी, उड़िया, बंगाली, असमी, तेलुगु, तमिल और कन्नड़ में होती है। चुनाव आयोग ने वीके शशिकला को एआईएडीएम के महासचिव बनाने के मामले पर पार्टी का जवाब अस्वीकार कर दिया है। चुनाव आयोग ने कहा कि जवाब में टीटीवी दिनाकरन के हस्ताक्षर थे, जबकि रिकॉर्ड के मुताबिक वो पार्टी में किसी भी पद पर नहीं है। हालाँकि एआईएडीएमके के मुताबिक शशिकला के भतीजे दिनाकरन को 23 फरवरी को पार्टी का अंतरिम डिप्टी महासचिव नियुक्त किया गया था। वहीं आयोग ने शशिकला को खुद या फिर अपनी जगह किसी दूसरे पदाधिकारी को हस्ताक्षर करने के लिए कहा है। ओ पन्नीरसेल्वम गुट ने शशिकला की नियुक्ति को चुनौती देते हुए चुनाव आयोग में याचिका दाखिल की थी। याचिका के मुताबिक पार्टी महासचिव का चुनाव जनरल काउंसिल नहीं बल्कि प्राथमिक सदस्य करते हैं। नेपाल को जल्द ही पुराने भारतीय नोट बदलने की सुविधा मिलेगी। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कल काठमांडू में इसका ऐलान किया। वित्त मंत्री ने कहा कि नेपाल राष्ट्र बैंक और आरबीआई इसके लिए जल्द ही नियमों का ऐलान करेंगे। इस पर इस हफ्ते आरबीआई और नेपाल के अधिकारियों के बीच चर्चा भी हुई। नेपाल नवंबर से ही इसकी मांग कर रहा है। नेपाल में बड़े पैमाने पर भारतीय मुद्रा चलती है। इसके अलावा भारत में काम करने वाले नेपाली नागरिक भी पैसा घर भेजते हैं। बात खेलों की, रोहन बोपन्ना और पोलैंड के मार्सिन मातकोस्की की जोड़ी दुबई टेनिस चैंपियनशिप के फाइनल में पहुँच गई है। कल हुए सेमीफाइनल में उन्होंने लिएंडर पेस और गुइलेर्मो लोपेज को छह तीन, तीन छह, दस छह से हराया। दोनों जोड़ियों ने पहले दो सेट में शानदार खेल दिखाया। बोपन्ना मातकोस्की ने पहले सेट में छह तीन से आसान जीत दर्ज की, लेकिन दूसरे सेट में पेस लोपेज ने दबदबा बनाए रखा। टाई ब्रेकर तक चले तीसरे सेट में दस छह से जीत दर्ज करते हुए बोपन्ना मातकोस्की ने फाइनल में जगह पक्की कर ली। फाइनल में आज उनका मुकाबला टिकाऊ और रोजर की जोड़ी से होगा। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच आज से बेंगलुरु में दूसरा टेस्ट मैच शुरू होगा। भारत फिलहाल पुणे टेस्ट हारकर सीरीज में शून्य एक से पीछे है। ऐसे में टीम इंडिया की कोशिश इस मैच को जीतकर सीरीज में बराबरी की होगी। भारतीय टीम को पुणे में 333 रन से करारी हार का सामना करना पड़ा था। कप्तान विराट कोहली पहले ही साफ कर चुके हैं कि ऑस्ट्रेलिया को हराने के लिए भारतीय गेंदबाजों को सभी विकेट लेने जरूरी हैं। बेंगलुरु में आर अश्विन और रवींद्र जडेजा की स्पिन जोड़ी पर भी सबकी निगाहें होंगी, जो पूरे टेस्ट में उम्मीद के मुताबिक प्रदर्शन नहीं कर पाई थी। वहीं ऑस्ट्रेलियाई टीम ने बल्ले और गेंद से शानदार प्रदर्शन किया है।
लोकसभा के पूर्व अध्यक्ष पी ए संगमा की आज पुण्यतिथि है। पिछले साल आज ही के दिन उनका दिल्ली में निधन हो गया था। उन्होंने 1977 में पहली बार मेघालय की तुरा लोकसभा सीट से जीत हासिल की थी। संगमा छठी लोकसभा से लेकर सोलहवीं लोकसभा के दौरान नौ बार निर्वाचित हुए। वो मेघालय के मुख्यमंत्री भी रहे। उन्नीस सौ छियानवे से उन्नीस सौ अंठानवे तक लोकसभा के अध्यक्ष रहे। एक जमाने में कांग्रेस के बड़े नेता रहे संगमा ने 1999 में शरद पवार के साथ मिलकर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का गठन किया। संगमा को 2012 में राष्ट्रपति चुनाव में हार का सामना करना पड़ा। जनवरी 2013 में उन्होंने नेशनल पीपल्स पार्टी बनाई और 2014 के लोकसभा चुनाव में जीत हासिल की। और अब आखिर में हेडलाइंस। मणिपुर में पहले दौर का मतदान, अड़तीस सीटों पर सात महिलाओं समेत एक सौ अड़सठ उम्मीदवार। चुनाव आयोग ने कहा, सभी राजनीतिक दलों और संगठनों ने दिया निष्पक्ष मतदान का आश्वासन। उत्तर प्रदेश में छठे दौर के लिए वोटिंग शुरू। आजमगढ़ और गोरखपुर समेत सात जिलों की उनचास सीटों के लिए 635 उम्मीदवार। शांतिपूर्ण मतदान के लिए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम। राष्ट्रपति का संसद में महिला आरक्षण पर जोर, कहा राजनीतिक दलों की मर्जी नहीं, संवैधानिक व्यवस्था जरूरी। निर्णय प्रक्रिया में भागीदारी बढ़ाने की वकालत। कर्ज के चलते किसान आत्महत्या पर सुप्रीम कोर्ट सख्त, कहा परिजनों को मुआवजा देना नहीं है समाधान, सरकार से मांगी नीतियों की जानकारी। और भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच आज से बेंगलुरु में दूसरा टेस्ट, चार टेस्ट मैच की सीरीज में मेहमान टीम एक शून्य से आगे, आर अश्विन और रविंद्र जडेजा की जोड़ी पर निगाहें। और फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, आगे देखिए देश देशांतर। नमस्कार।